अगे बहुत डिटेल में बेक नम बेसिक से लेकर एडवांस तक पढ़ेंगे और यह वीडियो के लिए अगर आप मेकानिकल मैटलर्जी और माइनिंग के स्टूडेंट है तो यह तीनों में यह जो सिलिबस है प्रोडेक्शन आप स्टील और यह सब जो हता है कबाइड होता ह है और इससे पहले मैंने कास्टिंग भी से पहले रापने वीडियो फ्लोट करिया अगर आप लोग ने वह वीडियो नहीं देखिए तो वीडियो को जाके जरूब देखिए क्योंकि वीडियो भी आपके लिए मैटलर्जी और मेकानिकल वाले की बहुत चाद़र इंपोटन साथ कि मैंने प्लैलिस्ट बना दिये मेकनिकलि ही अगर आप लोग नहीं देकि ए प्लैलिस्ट फोगों फाल बहुर्बरिशिय के सिर्धल के बारे ख़र लीजिगा और मैं बना और बीडु जा सब्सक्राइब हो तरह चुछ महीं प्राइब तरोम इस चाहिए वार फिर्न की डियार किकल में इस चीज़ को मैंने धिककला की आपको यह पर यह पर दिख़ा हुआ हूँ अब देखिए इस आसा तो है नहीं को फ्री में मतलब जमीन में से निकाला और लोहाल कि उसकूल नहीं लोग भी पत्थरों के अंदर और के अंदर जैसे की काफी जानी ओर निए नीला भी आपको दितरा हो यहां पर यह सब क्या यह आयरा नहों बाकि इसमें अमेटल भी होगा उसमें कुछ मिट्टी भी होगी तो सब चीद मिलके यह और बनती है आपको और भी पता होगी काफी स ही 50 पत्तर हो यह में सोन कर भी और ये तीसा होता कोग के बारे मिन इंट आपको पता चुकआ फिर प्र विवाद्म कोणा से अब जोटा ज tussen आ रहते हैं और 48 और बार में मिलता है कि दो खुटी पर बाद होती है अर्थ क्रश्ट मतलब की उपर नहीं परत होती है एडिके इक फांद मतलब मतलब माइनिंग जब हमने माइनिंग कर लीज की तो और को क्या करना हो क्रेश करना हो हतोरे से हैं जिससी मशीन हों से बड़े-बड़े बुलदोजेर से हम इसे CRUSH करके मरे चूरा बना लेते हैं उसके क्या करते हैं , इस पर हम क्या करते हैं , बायेड आप बॉल्स और भृक द्रयूस यहीं बीज करते हैं और बिना उक्सीजन में यह दाखिए अब यहाद है कि यहाँ पर कोग बढाने के लिए उक्सीजन नहीं होनी चाहिए ठीक है वन्ना वो जल जाएगा तब उससे में वहादा है कोग कोक क्यों मिलाते हैं के साथ मेन कारण क्या करता है यह ज्यादा ही जारता है यह से क्या हूता है क्या क्या थे के अंदर उसे भी निकालना कापी जाता है आधिक इन ओर दो कैमिकल येक्षेंट जो टेक प्लीस करती है, महाँ पर काफी सारी जो आई एक्षाइट के इंदर कैमिकल एक्षेंट होती है, वह एक्षाइट से आई रेंग को सेपरेट करने इनके थुरू असान हो जाता है, होता है, यह आपका लैमिस्टोन होता है, इस यूस्टोन होता है, क्या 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 होता है, इसे मिला जाता है, इसे मिला जाता है, आपको पता होता है, इसे मिला जाता है, आपको पता होता तो धूर तो दीकिए फ्लोट तूट दूट व्ता इंट अगती है तरफ ट्रिकित अंगल अब तरफ किसे तर्म लिखती है तो श्चलेक से चाहर लगती है तो धिकिए अरन मेकीं का इक बेसिक डियागराम आपको दिखरा हो यह आप इरन मेकिन कैसे करके करिया ती बहुत कॉकिंग कोल एंड आयरन वाद बेसिक रॉम मतर्म देखिए बताये को और यह दो मेन मतर्म होते हैं किसके लिए आए पिक आरन मनाने के लिए पिक आरन बलाए होती होंती फरनेस आथा प्लास्ट फरनेस आपको पतावने सीचिह ब्लास्ट सब कुछ डिसकुष करेंगे बाइ पाउट पर्सेस कर जाता है तू निकलने में असानी देने के लिए जो ता हमेशा हमेंशा होता है बॉटम एश पे हमाशना यूज कर रहाता है अतिके due to the high weight, यह था high weight के कारण मतलब अब ज़ादा होता है, load to burden column, simple column would break into the small particle, तो क्या होता है जो छोटे-चोटे column होते हैं, वो क्या होते हैं, चोटे-चोटे particle में तूड जाते हैं, और ब्लोक कर देते हैं यह गैस की stream को, यूजिंग मेल जनलेशोंग देलेक्टरिक बारिंगर तो यैंदियो किस्वे उसलिए इलेक्टरिक पालर चरपार प्राइशन थें। अरदिकिन पारटरलेशन फेट्रेट्मेंट पर देलेशन बुद्रमेट्ने प्रीट्मेंट करते हैं उन्हें। करते हैं सबस्क्राइब होते हैंder कि बैंड करते हैं शुर्ण को इसने पहले उनकी dealing कह्ते हैं विलाश में छेक्ट देथा जारी device को समुझ करते हैं तो है आपैके का गमें बेच के पर एंट्र去了 पěटीकल को बीक करते हैं किते एक और सेपिश्ट के और विस्टेंग के बढ़ मेन डियमेंटर डियमेंटर के पाइटिकल्स होते है ने बेक या लिए अधिक और जोटीन होती है उनका रिडेक्शन होता है और भी बहुत साहिज फेडिगी से जाती है अब देगे दढ़े भलाश फन फंश जबको पता वागा भलाश फनेश प्रिक आर आण नाती तो इस तरिक बाता है रेडक्शन कर जाता आरब का जो ओर होती एए यह आपको पता हूगा है यह तेंड डोनों में ही आई एनिया तेमपरिचर बना पिकले लेगा यह न वो पिखलेगा नहीं तो उसके लिए को दोनों गाई टेंपरिट नहीं होगा और विचे जन्नेटेट वाई कमेशन अपड़ यूदिंग हाउट ब्लास्ट मतला उसका यूज कैसे करेंगे हाउट ब्लास्ट के तुरू कमेशन करके मतला ब्लास्ट पनेश में आपको बहुत सब्सक्राइब करें जाता है तरफ आपका में आयरन बन जाता है चब दोनों का सब्सक्राइब यह ना तो उसे क्या करते हैं तो स्लेक टेप प्लेस इंद पूल दनर आउटसाइड दर फरनेस यूदिंग देंसिटी दिफ्रेंस के एकार दोनों ही आप देखिए वह जो मैं मैटल होती है वो ज्यादा देंसिटी वाली होती क्योंकि भारी होती है स्लेक कमबाल आप तो उ लेटर देंट शेसों पचाज़ी चल्सेस होता है और देंसिटी जो होती है तो फाइब ग्राम पर सीसी होती ही उसी को हम क्या कहते है एच बी आई ठीक है यह प्रोड़क्त मतलब बंता है जो उसके अंदर बट्टी करना है वेट आप देखिए वेट इच फरम कितना होता ह जो आपी लाइनल लाम मतलब लेंथ मेट और थिकने शूरी आपको तो है इसे साफ़ साइज ए रखा आपको यहां को साइज देखता है जो एच बंता है इसका साइज होता है अब देखिए यहां फे देख सकते हैं मतलब यहां देख सकते हैं definition Dr भट्टी के अंदर रेक्श तो यहां पर दिख्या हो देखिए ऐसी सरी के से होता आपका DRI, डायक्त रेक्शन आरण हो, मतलब डायक्त रेक्शन आपका आरण हो करी जाती ही यहाँ पर, और इसी के तो, फिल्ड फिल्ड श्रॉट एक दो सेंग फाम दाट पैलेट पैलेट आउट रूंप इन लूंप आउट ठीक है, अब आदें कि होट ब्रिक्वूटिट आयरन मतलब ऐसा जो गराम होता आपको पता ही आजू एडाइश्म दिवन इस तरीके की डैंसिटी क्या लेंद्स क्या वो सब शीव में डिसकस कर दी क्या वतार डैरेक्वूटिट आयरन के लगाता डैक्वीन होट मतलब कितना बहुत अब आपको शेश्वाट अब ब्रिक्वूटिट टू हाई डंसिटी प्लोग शेव ब्रिक्वेट ठीक है पिलोशेप अब टाकी एंगी तरह ठीके से तो होट मेटल मॉल्टल आयरन इस लुकट फॉर्म एबर पचेस तो जो हाट मेटल होती मैटर की वोगती होती है तेरह स है दिक्ल ऐलमुनियम क्रोमियम सर्फर मॉले डिनम और फासफर होते हैं इसके अंदर गेज रॉप मिलनार अन्ट आइरन साधा चैस लिका सिलीका मिट्ट मैटल अल्मॉनिया हो गया क्यल्सिया हो गया मैंगनेशा घ्रीके सब भी मिलते है अधिके धीज रिमेंट से ओक्सा होती है oxide form में जिससे आपको iron का यहाँ पर मिल जाता है ठीक है अब देखिए iron ओर जो डियल प्रटी chemistry क्या अगल होती है iron की क्या ज्या होती देखिए iron और के अंदा 60% इस सब value दे रखी है कितना परसेंट तक iron होता है ठीक है तो यहाँ पर आपको देख रहा हूं का MGO, Magnesia, Phosphorus, Copper, Zinc, Vanadium आपका Lead हो गया, Sulphur हो गया, Magnes हो गया, Calcium Oxide और Silicon Oxide तो इस सबकी percentage आपको दे रखी है है HBI chemistry typical HBI के अंदर देख सकते हैं आप chemistry का टोटल आइरान मतलब कितना होता है 90 से जो मतलब आपका जो मैल्टेड आरन वेक्टी के अंदर बन जुका है यह उसकी तरह कि और जो और यह उसकी तरह की है जो और होती है स्टाइटिंग में जो आप यूज करते हैं मिला के सब कुछ उसकी और यह एच्वी टिपिकल क्या है जब आपको और से अलग हो जाता है तो वहां पर जो एच्वी प्रोटेक्ट बनता है यह उसकी देखिए उसमें 90 परसेंट तक आ रहे जाता है बाकि ऐसे पर्रण करके ही क्ति बचे करके वेश्चेता कि कुछ परडी गैसे पर और चलते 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 आट है और अपर से निए क्टेल के नीचे यहां पर चलते तो यहां पर 12-300 के असपास तक अगर आता रहा है पंद्रों भी आजाता है उसके बात क्यों यहाँ जगे से पूरा मतलब डैंसिटी चेन जो क्या वाड़े एक यह से लाग निकाल ले तो गंदगी होती है और दूसी जगे से हम कहा निकाल लेते हैं में मैडल जो में निकाला है और बाकी इसमें देखिए होड यह चेट से टोप्स होते हैं ही करते हैं इस çekराभर को सापर करते क्यूंकि यह कुछ सस이고 सब्सक्राइब अताइं सब्सक्राइब ममंछन यह इसे सपलाई करते हैं तो यहीं सब एक में से भूरा ने वेवेडर यहां फिर उन incorlvy लगे खली में इसमें स्टोप के थुरू अपने अंदर इसमें डाला और यह आपकी गैस यहां पर क्लीनिंग हो गई तो यह तो एक बीसिक डियाग्रामा पूरा ब्लास्ट पने इसका आपको दिख रहा हो है आपको दिख रहा हो है यहां पर मतलब आएक पिग आरन के अंदर कौन-कौन से सब्सक्राइब आपको बाकी जी जो बसती है लोगोने के बाद बूसलेग होता है और मेटल में मतलब सीजय आपको मोल्डिंग में चला जाता है इस नाव बिग आरन एक रहे लागा अपको बसारि यहां से जारी होती है एक तरहां आपका स्लैग इखटा और एक तरह आपका इरन इकट्टा ऑया यहां पर अब वागी होट एर जो होती है आपकी उससे प्रोवाइट कर जाती है जहां से मैं आपको बताया थे स्टोब बघर लवो होते हैं तो उसे होट एर आरन को मेल्ट करती रहती है और आरन जो पिगले फॉम में यहाँ पर नीचे आता रहता है यह तो इक बेसिक डियाग्राम है और कि Blast furnace का ऐसी का और वी ढाएं का दिख सकते हैं यह सब्लाइब करने के लिए गरहते हैं इस तरी के सप्लाइब करते कि अंदर प्पिगलता रहता है यहां से है सब्लाइब कर जाती गरम और ब्लाइब यह एक बेसिक ड्राइब्स के क्या होता है मतलब रिजक्शन करता है औ मतलब मोटी मोटी ब्रिक बगारा भी लगी जाती है चारो तरफ है ना आपको रिफेक्टिनेस चाहिए है हाई तेमपरिचर यहां पर इतना चन्रेट हो रहा है तो ब्रिक तो चाहिए नहीं चाहिए तो आइरन ओर को के लामिस्टोन आरदा पूटें दूर टॉप मैं तीन ब ते बाइं कारवन क्योंकि कारवन से क्या होता है डिस्प्ले रहा है जीजिस मोर एफिशेंट में हैं लेक्टेश करेंगे तो बहुत ज्यादा उसमें दिक्कत होगी और बहुत टेकल लगेगा लेकिन यह कि मेथड़ होता है से हम आसानी से हम कर सकते हैं तो यह आपको जाती है आट सो डीजी सेलसे तक भी यहां टेपरेचर डेनेट होने लगता है यहां चोदो सो क्यास पास तो फे तो बेल्टिंग हो जाती है फिर पूरा बन जाता है एक जगे और यहां से प्योर मैं मोल्टर हा रहा है क्योंकि आपको पता है जो आइरन होती है इसकी घ्रैउग से शियाई जो सिय न्युद सारे फिर प्रेटिंगर फूर है कॉयािए सो यह ही अक कशिभा आख अ को सब्सुक्रीट रेक्शन कोहां थैजिए जो कुछ धो है रहा है की प्रूरु तिक यह a तरीके से क्या सक्का काम क्या करते हैं जो बनाने में उसके लेते हैं उसके लिए काम आजाता है अब देखिए अब आया हमारे स्टील मेंकिंग यह भी एंपर्टेंट है स्टील कैसे मेंक कर जाती है steel making is the second step of the printing steel मतलब पहले तो आपको pig iron में नहाना पड़े को सीगे बाद तो steel बनेंगे तो अब आपका जो step आगे steel आपको steel के बारे में कुछ बता देता हूँ steel होती क्या है देगे steel और iron में steel क्या होती है जिसके अंदर carbon की percentage 2.11% maximum होती है इससे ज़्यादा गर iron की percent होगी 2.11 से plus तो इसका मतलब वहाँ पे आपका cast iron हो जाएगा वहाँ पी क्या हो जाएगा cast iron तो हमेशा 2.11% से iron की percentage क्या रखी जाती है और start किसे करी जाती है approach 0.115 से जो medium low carbon steel होती है और lower 3.5% सब तो यह चीच आपको याद रखनी है कि iron और steel में अंतर क्या है तो आपको यह चीच carbon percentage से iron और steel में अंतर होता है जबी आपने कभी iron carbon diagram पढ़ागा तो आप लोग को यह चीच पता होगी ठीक है अब देखिए iron ore it is the state इंप्रोटीज है sulfur excess carbon और remove from the raw iron अब देखिए जो iron ore होती है पता है आपको iron ore के अंदर carbon भी होता है sulfur भी होता है वैनेडियम यह सारे material होते है मैंने आप ऊपर बता है तो आप क्या करते है iron ore में से ठीक ही steel बनानी है तो आपको carbon तो 2.11% तक ही रखना है सब कम रखना है तो उन सब को क्या करेंगे remove कर देंगे उसमय से ठीक है अब देखिए steel making की कौन कांसी process होती है उन्हें भी देख लिए ते इक बार steel making बनाने की कुछ processes important है देखिए basement converter process मतलब basement process होती जिसके त्रू करते है open heart process basic oxygen converter process ठीक है यह काफी सारे जो इंडिया के अंदर प्लाइन टाउन के अंदर यह सब process यूज होती है जिससे हम इस्टील बनाते है ठीक है आपको पता हुने चाहिए एल्डी प्रोसेस दूप्लेक्स प्रोसेस पी बनाए जाती है electrical furnace यह भी काफी important process है secondary जैसे vacuum dressing process refining लेटल मैडलर्जी सब इन प्रोसेस का जितने बीए आपको पसर देखती है इन सब का काम स्टील मेंकिंग में होता है ठीक है जब आपका स्टील मेंकिंग है आप दो इस्टील मेंकिंग का इप फ्लो चार्ट आपको दिख रहा होगा यहां पर देखिए ली आपको लैंने इस्टोन ॉर प्लस आपका कोल मतली से इंजैक करा गया अंक्यारण के बार टीक इंथर आपको डालें किया डेर्क्ट्रेक्षण पर सब्सक्राइब करने के बाद इसका कहां ही उसका हमने इलेक्ट्रिक आर्ट फरनेस में इलेक्ट्रिक आर्ट पर से क्या था मोल्टल स्टील बन गई आपकी क्या बन गई मुल्टन स्टील को क्या अगरा आप रिफाइन करना हुगा इस्टील बनने के बाद उसका रिफाइन भ बागी जो बचीक गया इसके इंदर उसको डुबाला लिया भी इंदर फिर वेसे क्या करा सब्सक्राइब नहीं आउने से आपको प्रीकारण बनाना है तिक इसके तुरू है क्या करेंगे यहासे आपका आरंज होगा पीघारन यहां से सफ्लाई करते ही है ठीक है प्रिगार सिंग starred आई पर प्रोस्टिक कर के आपको लैन से बनाना है लिकार प्रति है एलइक्स से जो bread оф खता है तो बाकी दिखते हैं नीचे अब देखें अब नmba थे अब देखी आप इससे रिबाट गया कई बंते हैं और अब सु पाइब बहुत हैं फिक इंसे बन सकते हैं पिक के सब्सक्राइब मों सकती हैं मोंड करतीव मिलटे भी देखी हुए अपने मतलता है जिस में किसी भी तरीकर को joint नहीं होता ठीक है structure बना सकते हैं इसे बार roads बना सकते हैं सारे देखिए पूरे products अइस्टील बनाने के हैं अब देखी यहां से सक्राइब लाइख करते हैं मोलन ज़या होता है ते यह दो उधर प सैमेंट के पीद लेए डरसेश के और पम और उपेडने बनेनसेAND लेंप जिब में हमेशन ही का पुरा वह था तो कहो तो ठ्वानने करता है पका पूर भरा हुआ कि आ aún in the iron burns out, जो carbon ज्यादा कारण होता है, वो क्या होता है, वो बर्न हो जाता है, आपको पता है, carbon जैसी 2.80, 11% से नहीं चाहेगा, वैसी आपको steel मिनना चाल हो जाएगी, तो देखिए, slack funnace is compared tickling, the production of the scrap of consumeable approach, 8%, जो scrap होता है, इसके अंदर मैं जाता है, अधिकी हो जो जो cold air होती है और oxygen होती है, enrich blast is forced through the metal, किसी भी तरीके की कोई external heat की जरोज नहीं पड़ती है, और exothermic chemical actions में होती है, अर्थिक यह refining is complete about 15-20 minutes लेते हैं, इसमें इस process के अंदर, into account of the time required for charging, tapping, teaming, मत इस सारी process होती है, बट्टी के अंदर, charging, tapping, teaming, tap to tap time लगए 30 से पैसे मेंट का required होता है, इस बादे capable of the removing from, दे कि इस से क्योंता है, silicon निकल जाता है, carbon निकल जाता है, phosphorus निकल जाता है, बैग्मी निकल जाता है, और acid बागी क्योंता है, इस बादे एस बादे एस बादे एस बादे पर अपर के अंदर, कि बीसे मर में कैसी process होती, acidic process, ठी है, यह याद रखिए, इस बादे प्रोसस होती है, तो यहाँ से impurities जोती है, पिकर निकल जाती है, तो large amount of the phosphorus, more than 0.5% बाद eliminated, मतब जो बहुत बहुता है, बहुत बहुता है, बाकि जाता है, बाकि दे कि open heart process होती है, open heart process क्योंती है, यहाँ पर आपको दिखी रहा हुआ, दे कि molten metal यहाँ पर आपक आपको आप metal लिखता हो जाता है, तो दे कि इसे open heart ही तो क्योंकि खुली है, यहाँ घ्टी खुली टाप किये, अब दे कि it is heated by the either liquid या तो इसे liquid से भी हीट कर सकते है, या फिर आपको मतलब liquid and gas से भी हीट कर सकते है, जिससे आपकी मर्जी temperature 1700 degree Celsius के आसपास हो जाता है, ती है और iron का melting point कितना होता है, 1500 के आसपास, 1549 degree Celsius के आसपास iron का melting point होता है, ठीक है, tap to tap time 6-10 घंटे चलता है, यह आपको मतलब 1-1, 6-10 घंटे तक चलता है, longer time लेता है, रिफाइन होने मतलब यह थोड़ा basimer से मतलब बिकार आपकी process है, क्योंकि यह जादा time लेती, basimer थोड़ा कम time लेता है, और losses जो होते है, radiation में कम होते है, the proportion of the scrap conjunction मतलब 75% होता है, आप ठीक बेसिक oxygen करें, मतलब यह बाली भी एक process इसटील बनाने की ठीक है, इसे LD process भी कहते है, यह काफी ज़्यादा plant में यूज होती है, LD मतलब बतलब यह लिंट्स एंड डूनाविज कनवर्टर, ठी ठीक है, basic oxygen furnace showing B.O.F. vessel during process of a heat, तब proportion of the scrap consumption कितना होता है, 25%, जैसे कि आपको ड्याम को दीखी रहा होगा, यहाँ पर दीकी steel तो नीचे आ जाएगी आपकी बिगलने के बाद, ठीक है, उसके बाद क्या होगा, ऊपर से आप क्या करेंगे, यहाँ पर एक दीखिए, steel के shell होगा, यहाँ से bubble भी बनना होगा, जो उपर बाद में निकल जाएंगे, molten slag होगा, जो गंद की उपर इकटी होगा, ठीक है, water cooled oxygen ladle होगा, ठीक है, यहाँ से oxygen आ रही होगी, तो इस तरीके से आपर दोनों जो है, आपका main iron जो पीगा रहें होगा, उससे क्या होगा, दोनों चीज होता है, और hot metal charges जो होते हैं, आपकी हाँ यहाँ पर को दिख रहा होगा, यह metal charges पूरा, तो उसके हाँ क्या होता है, oxygen blowing करी आती है, इसकी यह पूरी process दिरकी basic oxygen furnace में, blowing दनने की बाद क्या होता है, tap out transfer, उसके हाँ क्या करते हैं, इसे transfer करते हैं, किसके अंदर मतलब जो metal बनत करते हैं, बारास पनने से इक अंबट करेंगे न, iron को, तो बारास सो से साथ से तेरा सोड़ी, it is achieved by blowing oxygen through the molten iron and beer of vessel, मतलब क्या करते हैं, iron को molten iron को beer of vessel के थूरू क्या करते हैं, achieve करते हैं, ठीक है, बनाते हैं, where is the combined when the remove carbon in the carbon monoxide and carbon dioxide, ठीक है, unwanted silicon, phosphorus and other elements are driving off, मतलब जो unwanted यासे silicon, phosphorus बक combined with the impurity, remove the slacks होते हैं, purity के गाड़ वासे क्या हो जाते हैं, अलाग हो जाते हैं, अदिके alternative names for this plant, process or steel, converter, BOS मतलता basic steel making plant, oxygen और BOP और LD process आपको बता दी है, इसकी full form आपको यहार रखनी है, अब यहां देख सकते हैं, BOS जो होता है, basic जो होता है, which can define a heat batch of the steel is less than 45, यह जो plant होता है, यह बड़िया plant होता है, इसकी बार में detail में लिखिया है, इसमें देख 45 मेट के अंदर पूरी steel निकाल देता है, ठीके अदर BOS rapid operation, BOS जोता है, इसलिए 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 क्योंकि बहुत तेज होता है, और यह होता है, advantage है, इसका अच्छा फायदा है, और scrap is dumped into the furnace, और जो scrap होता है, जो एक तरीक से scrap निकलता है, वो क्या होता है, डंप हो जाता है, भट्टी के अंदर ही, followed by the hot metal from the blast furnace, इस lens of the flood from the air, the throw is the blow that the high pressure steam of the oxygen caused chemical reaction, जो high pressure steam होती है, वो क्या करती है, oxygen chemical reaction करती है, separate कर देती है, reaction से क्या होता है, जो गंदगी होती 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 ही metal के अंदर से, once you refined a liquid state present to the separate containers, उसके वाद क्या होता है, इन दोलों का आपस में separate कर देती है, मतलग को अलग कर लेते हैं, अब दीगे, how are the methods involved in the risk increasing the inclusion of the nitrogen contained in steel due to oxygen, the jet is supprasonic, has a separate speed between 1.5 to 2.5 Tm, speed of the sounds, मतलब speed देखे हैं, कितना jet की speed कितनी होती है, प्रोक्स, मतलब oxygen jet की 1.5 से 2.5 और आपको पता हूं, back number 1 होता है, तो वो speed किसके sound के बरावा के लेकिन उससे भी ज्यादा होती है, तो इससे क्या होता है, आपको sulfur और phosphorus लबगा new, sulfur देखे ही 40%, 50% इसमें याद होता है, अब यहां देखिए next process आपका बात, agitation process, इससे कि तुरू भी steel आपकी making करी आत होती देखते हैं, अब देखिए, in this process the additional gas is introduced through oxygen, मतलब इसमें क्या होता है, additional gas oxygen के तुरू इंट्रू करी जाती है, bottom पे और oxygen plus lamb stone जो होता है, इसके अंदर, मतलब from the top of the converter से उसमें डाला जाता है, better mixing of the slack, मतलब इसमें क्या होता है, slack की better mixing हो जाती है, xfc कंपंशन को बचाती है, smoother participle होती है, production of low carbon steel काम, इसका production करते है, LDAC, old process, यह भी बहुत, old process, OLP, sorry, old क्या रहा हो, OLP process है, यह कि this modified process known as LDAC process, the phosphorus is removed from the total system, इस process के अंदर, पूरी तोर से phosphorus निकल जाता है, ठीक है, LDAC, यह भी steel मना नहीं किया, लग लग टाइक के प्लाइं के प्लाइं के प्लाइं के प after putting the high phosphorus 1.8% into the converter from the two operations, the necessary of the initial phosphorus connect into the hot metal, initial phosphorus के होता है, hot metal में convert हो जाता है, देखी, kaleido process, यह भी एक steel बनाने की process है, यहाँ पर देखी हम आपको कुछ important process, जो भी है, 12 तेरा process, और सबको बता देना है, ता कि आपको कोई भी process, अगर पेपर में mechanical या metallergy में भी पूछी जाती है, त तो आपके काम आईगे, माइनिंग वाल में भी important है, तो यह process आपको आनी चाहिए मिशा, अब देखी, kaleido process, इसका मतलब काता है, इस पॉसल, high phosphorus iron, about may be refined from the thermal efficiency, सी काता है, thermal efficiency कि तुरु रिफाइन हो जाता है क्या phosphorus, इन blowing position, the furnace is inclined, जो blowing position होती है, ब्लोन मतलब क्या ब्लोर, air जोकी रहती है न, और oxygen is blown into the furnace, एवाब बात, surface of the refined, high phosphorus, मतलब हाइफ फॉरस पॉरस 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 टील तू, low sulfur phosphorus, मतलब यह क्या करता है, high phosphorus iron को क्या करता है, low में convert करता है, sulfur phosphorus and nitrogen, अब देखी, electric furnace, this is very important, electric furnace भी steel making process है, यहाप आपको देखी रहोगा, यहापे क्या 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 क reduction चाल हो, अन से क्या होगा, जो आपका, इक तरीक से temperature generation होगा, यहापे जो आप, मतलब इक तरीक से iron को देंगे, iron किसमे convert हो जाएगा, यह देखी आपका बन क्या, यह उपर बन जाएगा, slack, और नीचे बन जाएगी steel, तो यह आपका इक तरीक हो था, कि आपको electric furnace से किस तर furnace close, यह देखी, इसमें जो लेक्टोर होते हैं, यह तरीक से कह सकते, ग्रेफाइट के लेक्टोर होते हैं, ठीक है, यह बाद भी याद रखना, और EF is unusually, मतलब 60 से 150 टाइम्स, यह पर melt, but occasionally longer, however, they are usually much smaller than V, मतलब यह बहुत छोटी होती, यह से VUF से, VUF तो बहुत बहुत बढ़ती है, अल्डी मेल्टिं कैसे होती है, इसके अंदर दूटो एनर्जी रिलीग भाई, आर्किंग बिडिवी ने लग तो देखिए, मैने बता है, कि इसके अंदर आपको मैल्ट कैसे होगा, जब आर्क के बीच में स्पार्किंग होगी, मतलब हीट होगा, हीट से क्यो इंजेक्शन, रिस पॉर्टल, मतलब प्रोटक्टिविटी अप रिडूस आइरन, मतलब यहां पर आपको यह समझन मा आगया होगा है, कि मैटल आफ़र्ट इसमें कम होता है, सेकेंड़ी मैटलर्जी की प्रोसेस और दूसी बाद ही है, इसमें मतलब प्री हीटिंग, इसमें उसमें अपनल इसमें इक्षेक्शन और रेस प्रोटक्टिविटी बन जाती है, आप देकी फॉर्ट से क्या हूता है, यहां पर आपका कह सकते है, स्पार्किंग होती है, इसमें त्यम्परेचर जो की मैल्टिं त्यम्परेचर होता है, वो जन्नेट हो जाता है, थी मेली नहीं कि बख सब्सक्राइब करते हैं जो आपकी गंडिकिंडिल यहां फेलीं लगती पाकी इसमें क्या है यह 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 यहां पर इस तर्फ पॉटर्ट कुछ है नहीं इसमें इसमें इलेक्टोड से आपको गरम करके दोनों चीरों को अलग कर लेते हैं हो जाता है मेल्टिंग होती रिफाइनिंग भी हो जाती है दीस लेगिंग भी होती है टैपिंग फननेस और तन आउट थी कह यह चीज़ होती है अब देखिए का मतलब क्यों होता है यह इस्टेंड फॉर्ट फॉल फॉर्म याद रखिए आरगन ऑक्सीजन और डी कार्बोना से पहले उसे क्या करते है अब इतर्की इलेक्टरिक आर्क में उसे जो फॉर्मनेस की भटी अब दोबारा करते हैं तो आपको क्योंता है स्टेनलास स्टील की केस में का यूज़ कर आता है कि एलडक्टिक आर्मे या बैक्ट डाले आता है ठीक है अमॉंत अब्सक्स के अनतर होता है कार्बन 1955 217 के औरût तो वहां पिर आपको स्टेल्स इस्टील इसे बरतन बखराब के बनते हैं आप देखना जो बरतन होते हैं इस तरह जाता है यह अलग हो जाता इससे आपका और पीणि इसे अरडिक तुद बैसल जो सपाही कने वाले जैंट होते हैं तो क्या करता है कि वैसल के अंदर डाले जाते है उससे क्या आता है वी इस गैसे गर्वीनेट जो गंदी होती है उस बट्टी थे आपके अलग हो जाती है वाइल तो oxygen combined with carbon in the unrefined steel of the red sant carbon level उससे ह मता है कार्वन लेविल का जो लेविल होता उससे कम हो जाता है जी की कार्बन का लेविली कम करना है क्योंकि आपको स्टेनले से स्टील बना नहीं है तो उसके लिए आपको 0.8 परसेंट तकी कार्बन अखना तो यह चिर इंपोर्ड हो जाती है अब देखिए अफिनिटी ऑफ दा कार्बन और देखने का लिए कार्बन कंटेंस और अडल्राकमर्स करतें नहीं पाती इसके लिए बाती उसके लिए हम सेकंडी प्रोसेस करते हैं जो कि आपको यह आप पर दिखरी होगी अब दिखें आपको सेकंडी स्टील बनानी पड़ेगी तो उसी के लिए आपको क्या करना होता है रिफाइनिंग करने होती है जो भी जैसे कि आपको उसमें सलफर मिलाना है या फिर करना होता है अब कि modern steel making is therefore carried into two stage जो modern क्रिफिए हमाठी या फिटू सब्सक्राइब करेंगे उसके असको में मतलब क्या करेंगे आपको कि कि वैक्यूम डिगेसिंग प्रॉचस यह क्या प्रोसेस होती है व्यक्यूम डिगेसिंग विई इस यूस for falling steel making एंड जिल में निडुड़ा इसमें क्या था कार्बन नै त यह वेक्यूम के अंदर प्रसेस होती है ही टेट एंड स्टेट बाई एलेक्रिक करेंट वाइल ऑक्सीजन एंटर सॉन टॉप जो पर से आती है वाकी इसको क्या होता इन सब को आपको निकाल ला था इसमें अब देखिए वाइन डीलिंग विद हाई क्रोमियम स्टील जब क्रोमियम लॉसस ऑफ दा मैल्टिक है वैक्यूम डिगेजिंग है बिकम वाइड वाइड इसपार जाता है इससे फटीग लाइब बढ़ जाती है फ्लैट पर वैरी लो कार्मन स्टील का भी स्टील कर सकते है इसका काफी है वैक्यूम डिगेजिंग इस वहुट जाब अच्छी प्रोसेस की सब सैकेंडर हे मतलब आपको इस तील बंग धे इसके बात की प्रोसेवरें अगे पश्रेक्षक रिमेंडिंग एक्रॉसलेक स्टील का रिमाइटिंग का क्या है इक पूरे रेक्षक हम और नेक्टो प्लस स्टील का क्रीट कि मेटल मेल्ट फों देला लगेगा अब देखी क्या होगा देखी ट्रेबल तो देखा बॉटम तो यह वाटर कूल करके सप्लाइप उट्रिफाइब कर देंगे तस लाइक पूलिस कर देंगे अब बाट देख्वाइब इंट फॉर्म जो शैल्प इनट फॉर्म के रूप मोग है इस इसमें सप्लाई करा जा रहा है इस बना जा रहा रहा है बले बले दीघरी यह भरे बरे टांग का आपको दिख रहा हूंगा अभी होता ऐसे हम इनकोल्स को अब ले मतब जिस भी सांचे में करके बड़े बड़े स्टील के बना दी रहते हैं चाहे हो स्कॉयर में वो चाहे राउंड में किसी में उनका वेट हंडेड एल्बीस से 40 तन तक यानी 40,000 किलो तक भी हो सकता है और इकी डाइगनेट विल भी रूफ फॉन्दा मोल्डन हीटर उसके क् इसके अंदर से उस्टील के इसमें नाम दिया गया है सेमिकल्ड इसके अंदर आपके सकते हैं कि नार्मली ऑक्सीजन होती है ना के मराबर किल्ड सेमिकल्ड और रिमिसल देगे ज़ाल इसके अंदर किसी भी तरही कि oxygen नहीं होती है इसे क्या करता है इसके क्या इंदर इसके इपोरएं डाइस की असी autism इसके अंदर कोई भी बबल नी बनते क्योंकि यह इस्टील में होती है मतलब इसमें आप उस नहीं होती है बिकाज इस सो अलेड नोट पॉरस नहीं होती मतलब किसी तरीके इसमें गड़े बटता है छेल भेज नहीं होते इस प्रक्तिकली वह गड़े इस प्राइब कर दोक्सिद निकर याथ इसलिस का ना में सेमें ही तीक है लेकिन यह सुकर्ती भी निए ठीक है और यह बहुत जादे एकोनेमिकल होती है अब देखिए केल्ड और सेमिकिस्टिल और दिमिश्टिल माँ भाई लास्ता ही रिमेड स्टील इसमें क्याते है अलमुनियम को मिला देते हैं और अन्वांटेड गैसे को निकाल देते हैं इस लिए फॉर्म दाव ब्लो और यह कैसे कहा होती है छोटे-छोटे होल से मेटल के अंदर से बार निकल जाती है और लिटल नो पाइपिंग और यह बीचो भी चिखत्ती है इस टाइप की स्टील के अंदर ठीक है अब देखते हैं कुछ इंपोर्टेंट जी सी कॉर्टिनेस क अब क्या है यह मेटल जो आपकी इसमें मेटल डालीगे लेडिल के अंदर लेडिल से छोटे से छेट के दुरू आपका यहां से यह जो टॉपिंग से आपको पर यहां पर मोल्ड में जो भी आपको इस साचा बनाना देखिए आपको प्लेट बना दिनने यह इस तरीके से पूरी शीट बन जाएगी आपके देखिए इस तरीके की शीट आपका पूरा मोल्ड फ्लक्स से बना सकते हैं यह आपका क्या था कॉस्टिंग लगातार चल लाई है इसमें असा नहीं है कि आपको रुखी हुई है इसमें बनती जाएगी बनती जाएगी और जितना काटना हो अतना बीच पीस में से काटते चले जाएगे ना कंट्यूरस रुखेगी नहीं कभी प्रोसस अब देखिए इसमें क्या था गोस्ट टेर्टिफ टू फटनेश बनेश होती है इसमें बनती चले आ रही है तो आपको यहां पर रोग रोग के भी काम नहीं करना पड़ेगा तो यह जो थी फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स यह थी एक थी आपको फूरी स्टील्ट परफ यह थी इसमें हार एक सी बैसिक के बार में क्लियर कर दिया है इसकी पीडिया वापको टेलिग्राम से मिल जाएगी और अपकर आप कोई विडियो पसंत आती तो फैंट लाइक जरू कर दे कमेंट जरू कर दे तकी ऽाप्र इसी तरीके की लेटेस्ट वीडियो में आपके लिए लगातार लाता रहूंगा और फेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ थेंक्यू सो मच